दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड विधानसभा में उठा नौवीं और ग्यारहवीं में शुल्क वृद्धि का मामला। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक ने झारखंड में नौवीं और ग्यारहवीं की एग्जाम फीस और रजिस्ट्रेशन शुल्क में वृद्धि कर दी है। यह वृद्धि लगभग डेढ़ गुना तक की गई है। वहीं रजिस्ट्रेशन और एग्जाम फॉर्म भरने की तिथि ऐसी रखी गई कि झारखंड के लगभग दस हज़ार बच्चे परीक्षा में शामिल होने से वंचित रह जा रहे हैं। झारखंड में बीमार और जख्मी पशुओं को मिलेगा तत्काल इलाज। झारखंड में बीमार और जख्मी पशुओं के लिए चिकित्सा हेतु एम्बुलेंस काम करेगा। यह जानकारी झारखंड सरकार के पशुपालन मंत्री बादल पत्रलेख ने दी। उन्होंने कहा कि पशुओं के लिए एम्बुलेंस के अभाव में झारखंड सरकार पशु मुक्ति धाम भी बनाने जा रही है, जिससे पशुओं को पशु के मरने के बाद इधर उधर फेंकना नहीं पड़े, बल्कि पूरे रीति रिवाज के साथ पशुओं को मुक्ति मिलेगी। झारखंड की प्रति व्यक्ति आय छियासी हजार साठ रुपये। झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने झारखंड विधानसभा में बताया कि करेंट प्राइस के अनुसार झारखंड के छियासी हजार साठ रुपये, जी हाँ, झारखंड के लोगों के छियासी हजार साठ रुपये प्रति व्यक्ति आय है। उन्होंने कहा कि झारखंड सरकार प्रति व्यक्ति आय को बढ़ाने के लिए वार्षिक बजट 2023-24 में ठोस आर्थिक रणनीति के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में बड़ी राशि का प्रावधान किया है। इसके तहत कृषि, ग्रामीण कार्य एवं ग्रामीण विकास के लिए आगामी वित्तीय वर्ष के लिए क्रमशः चार हज़ार छः सौ सत्ताईस करोड़, चार हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ और आठ हज़ार एक सौ छियासठ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। देश के 106 हस्तियों को दिए गए पद्म पुरस्कार। राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बुधवार को 106 लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया है। राष्ट्रपति ने पहला सम्मान आर्किटेक्ट बालकृष्ण दोषी को दिया। उनकी बेटी ने पिता को मिला पद्म विभूषण सम्मान ग्रहण किया। इसके बाद बिजनेसमैन कुमार मंगलम बिड़ला को व्यापार और उद्योग क्षेत्र में योगदान के लिए 22 मार्च को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। बिड़ला परिवार में पद्म भूषण जी हाँ पुरस्कार पाने वाले कुमार मंगलम चौथे व्यक्ति बन गए हैं। नीट की परीक्षा दे रहे एससी एसटी छात्रों के लिए अच्छी खबर। एनटीए ने कुछ दिन पहले ही एससी और एसटी वर्ग के छात्रों के लिए एक नोटिस जारी किया है, जिसमें यह स्पष्ट किया है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति प्रमाण पत्रों के लिए कोई भी कट ऑफ तिथि तय नहीं है।
नीट 2023 के लिए न तो सर्टिफिकेट और न ही आवेदन पत्र के लिए एसटी एससी को लेकर कोई तारीख निर्धारित है। कई छात्र कट ऑफ डेट के चलते काफ़ी परेशान थे। अब इन्हें जी हाँ अब उन्हें इससे संबंधित समस्या का सामना नहीं करना होगा। नीट 2023 आरक्षण नीति के अनुसार प्रत्येक पाठ्यक्रम में 15 प्रतिशत सीटें अनुसूचित जाति और साढ़े सात प्रतिशत सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। भारतीय खाद्य निगम में इन पदों पर निकली भर्तियाँ। भारतीय खाद्य निगम ने कई पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। इन पदों पर इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इसके तहत असिस्टेंट मैनेजर और असिस्टेंट जनरल मैनेजर के 46 पदों पर भर्तियाँ की जाएँगी। भारतीय खाद्य निगम की इस भर्ती के लिए आवेदन करने की आखिरी तारीख तीन अप्रैल 2023 तक है। भारतीय खाद्य निगम द्वारा की जा रही भर्ती में असिस्टेंट जनरल मैनेजर के लिए 26 और असिस्टेंट जनरल मैनेजर के लिए 20 पद शामिल हैं। 23 मार्च को 31 परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे गडकरी। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी 23 मार्च को झारखंड में तेरह हजार दो सौ छियानवे करोड़ रुपए की 31 परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। इन परियोजनाओं में दिल्ली कोलकाता और मुंबई कोलकाता कॉरिडोर और भारत माला पैकेज शामिल हैं, जिसके तहत रिंग रोड और बाईपास विकसित किए गए हैं। पर्यटन को बढ़ावा देने और तेज यात्रा की सुविधा वाली परियोजनाओं के अलावा गडकरी द्वारा राज्य की अपनी यात्रा के दौरान अन्य कई परियोजनाओं का उद्घाटन किया जाएगा। सेंट्रल बैंक में 5000 से अधिक पदों पर निकली भर्ती। 2023 सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने अप्रेंटिस पदों के लिए भर्ती निकाली है। उम्मीदवार इन पदों के लिए बैंक की आधिकारिक website central bank of India dot C O dot I N के जरिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन 20 मार्च 2023 से शुरू हो गया है और 3 अप्रैल 2023 तक जारी रहेगा। आवेदन करने का लिंक आधिकारिक वेबसाइट पर एक्टिव कर दिया गया है। बैंक ने ऑपरेंट जी हाँ अप्रेंटिस के 5000 खाली पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे हैं। उम्मीदवार इन पदों के लिए ऑनलाइन मोड से निर्धारित अंतिम तिथि तक आवेदन कर सकते हैं। यह भर्ती यूपी, एमपी, बिहार, उत्तराखंड समेत विभिन्न राज्यों के लिए निकाली गई हैं। अप्रेंटिस पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवारों के पास किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में स्नातक की डिग्री होनी चाहिए।
पीएम मोदी ने पेश किया सिक्स जी विजन डॉक्यूमेंट। भारत में फाइव जी पिछले साल के आखिर में लॉन्च हो गया था और अब बारी सिक्स जी की है। फाइव जी लॉन्चिंग में भले ही देश में देरी हुई, लेकिन सिक्स जी को लेकर तैयारी अभी से शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को Bharat six G vision document पेश किया है। इसके साथ ही उन्होंने सिक्स जी रिसर्च और डेवलपमेंट टेस्ट बेड लॉन्च किया है। देश में सिक्स जी टेक्नोलॉजी को लॉन्च करने और एडॉप्टेशन में यह डॉक्यूमेंट मददगार, जी हाँ मददगार होंगे। फाइव जी लॉन्च के समय भी पीएम मोदी ने सिक्स जी को लेकर तैयारी शुरू करने की बात कही थी। सिक्स जी विजन डॉक्यूमेंट पेश करते हुए पीएम मोदी ने कहा, ये डिसेट भारत का टेक एड है। भारत का टेलीकॉम और डिजिटल मॉडल स्मूथ है, सिक्योर है और ट्रांसपेरेंट है, ट्रस्टेड और टेस्टेड है। पीएम मोदी ने आईटीयू यानी international telecommunication union area office और इनोवेशन सेंटर के उद्घाटन के मौके पर ये बातें कहीं। अब बिना डॉक्यूमेंट के भी बनवा सकेंगे आधार कार्ड। अगर आप अपना आधार कार्ड बनवाना चाहते हैं और आपके पास कोई एड्रेस के प्रमाण के लिए कोई दस्तावेज नहीं है तो आप ऐसे में क्या करेंगे? क्या आपका आधार कार्ड, जी हाँ आधार कार्ड बन पाएगा? अगर आपके पास पते का कोई प्रमाण नहीं है तो आप आसानी से आधार कार्ड बनवा सकते हैं, क्योंकि बिना दस्तावेजों के आधार कार्ड के लिए आवेदन करने वाले व्यक्तियों की मदद के लिए U I D A I एक मानक प्रमाण पत्र जारी करता है। अब आप बिना दस्तावेजों के ही अपना आधार कार्ड आसानी से बनवा सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान रखना होगा। U I D A I जी हाँ यू आई डी ए आई के एक सर्कुलर के अनुसार आधार बनवाने के लिए सांसद या विधायक या राजपत्रित अधिकारी या तहसीलदार या तहसीलदार जैसे विभिन्न पदाधिकारियों से मानक प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं। शैक्षिक संस्थान के प्रमुख या पार्षद या अनाथालय के प्रमुख या ग्राम पंचायत के प्रमुख से भी मानक प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं। आरबीआई का निर्देश, 31 मार्च तक खुले रहेंगे सभी बैंक। बैंकों की सभी शाखाएं 31 मार्च तक खुली रहेंगी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई ने बैंकों को ब्रांच खोले रखने का निर्देश जारी किया है। आरबीआई के निर्देश के बाद अब रविवार को भी आप बैंक से जुड़े काम को निपटा सकेंगे। हालांकि 31 मार्च के बाद लगातार दो दिन एक और 2 अप्रैल को बैंकों में कामकाज नहीं होगा। आरबीआई ने इक्कीस जी हाँ इक्कीस मार्च को जारी अपने निर्देश में कहा है कि 31 मार्च को चालू वित्त वर्ष 2022-23 खत्म हो जाएगा। ऐसे में सरकार से जुड़े सभी लेन देन इस तारीख तक पूरे हो जाने चाहिए। वित्त वर्ष 2022-23 को लेकर 31 मार्च के लिए निर्धारित खातों की वार्षिक समाप्ति के साथ वे अपनी शाखाओं को उपयुक्त तिथि तक काम के घंटों तक खुला रखें।
बीएसएफ में कांस्टेबल के बारह पदों पर भर्ती का मौका। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ में बारहवीं पास के लिए कांस्टेबल के पदों पर भर्ती पाने का मौका है। रिक्त बारह पदों पर योग्य उम्मीदवारों की भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी है। इसकी पूरी जानकारी विभाग की आधिकारिक website R E C T T dot B S F dot G O V dot I N पर जारी नोटिफिकेशन में मौजूद है। भर्ती का नोटिफिकेशन के अनुसार आवेदन दर्ज करने की लास्ट डेट 27 मार्च है। कुल बारह रिक्तियों में से 1200 रिक्तियाँ पुरुष उम्मीदवारों के लिए हैं, जबकि चौंसठ रिक्तियाँ महिला उम्मीदवारों के लिए है। कैटेगरी वाइज जी हाँ, कैटेगरी वाइज रिक्तियों की डिटेल्स आधिकारिक नोटिफिकेशन में दी गई है। अनारक्षित कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए आवेदन शुल्क सौ रुपये हैं, जबकि आरक्षित कैटेगरी और महिला उम्मीदवारों के लिए आवेदन शुल्क हैं, जी हाँ, आवेदन निःशुल्क हैं। आवेदन के समय सैंतालीस रुपये बीस पैसे की प्रोसेसिंग फीस भी देनी होगी। वोटर आईडी को आधार कार्ड से लिंक करने की बढ़ी समय सीमा। केंद्र सरकार ने बताया कि मतदाता पहचान पत्र को आधार कार्ड से जोड़ने की अंतिम तिथि 1 अप्रैल 2023 से बढ़ाकर 31 मार्च 2024 कर दी गई है। इसके साथ ही यूजर्स 31 मार्च 2024 तक अपने आधार को वोटर आईडी से ऑनलाइन या एसएमएस के जरिए लिंक कर सकते हैं। खबरों को माने तो चुनाव आयोग ने कहा, लिंकिंग प्रक्रिया प्रकृति में अनिवार्य नहीं है, लेकिन एक से अधिक निर्वाचन क्षेत्र में या एक से अधिक बार एक ही निर्वाचन क्षेत्र में एक ही व्यक्ति के नाम के पंजीकरण की पहचान करने में मदद करती है। दिसंबर 2021 में लोकसभा में चुनाव कानून संशोधन विधेयक पारित होने के बाद आधार को मतदाता पहचान पत्र से जोड़ने को अधिकृत किया गया था।